दोस्तों मैं सुनिल शुकला एक बार फिर एक नए बिचार, एक नए तसवर के साथ सक्सेश सक्सीट्स लाइक एनिफिंग, नोबडी इस टेकर अफ फेलियोर्स जैसे कोर्ट्स न जाने कितने मिलेंगे नसीहते मिलेंगी, उपते हुए सूरज को सलाम करने वाले लाखों में मिलेंगे असफलता को ढूंटे हुए लोग कम मिलेंगे, जो अपनी और दूसरों की असफलता से नहीं सीखते वो बेवकूफों की स्रणी में आते हैं, इगो या फिर ज्यादा आत्म विश्वास के सिकार लोग खुद डूबते हैं और दूसरों को भी ले डूबते हैं जबकि सफलता और असफलता एक सिक्के के दो पहलू हैं, आज 23 अगस्त 2023 चंद्रयान 3 की सफलता से भारत बहुत खुश है इस तरह चंद्रमा के दक्षणी धुरू पर उतरने वाला भारत पहला देश बन गया है लेकिन ये सफलता चंद्रयान 2 की बिफलता पर पूरी तरह निरभर है 7 सितमबर 2019 चंद्रयान 2 की बिफलता पर उस समय इसरों के प्रमुख K7 ही नहीं रोय थे, पूरा भारत रोया था इसरों की टीम पर पहले भी नाज था, आज भी नाज है के सीवन की मेहनत का नतीजा है कि आज हम सफल हैं के सीवन एक किसान के बेटे हैं और उनके नेत्रत में ही इसरो ने 104 सेटेलाइट अंतरिक्ष में भेज कर एक रिकार्ड बनाया था इसरो प्रमुक सोमनाथ और उनके साथ ही टीम मेंबर्स इस सफलता के नायक हैं और साथ में कई दस्कों का निरंतर कारे भी इस सफलता के लिए मजबूती देता है आरिभट सेटेलाइट के लांचिंग के दोरान साइकिल में जाता हुआ राकेट या फिर बैलगाड़ी में जाता हुआ आरिभट और उसके चित्र इसरों के परिश्रम की याद दिलाते हैं चंदरयान तीन मात्र 615 करोन में पूरा करके दुनिया की स्पेस अजैंसीज को दिखा दिया है कि भारत के स्पेस बैङ्यानिक कम पैसे में भी बेहतर कारुत कर सकते हैं दुनिया की स्पेस एजेंसी जैसे नासा, रूश, यूरोपियन और यूके की स्पेस एजेंसी ने भारत की सफलता का स्वागत किया है। रिजल्ट हमेशा सफलता और बिफलता को मिलकर बनते हैं। यही नहीं, अठारा साल के शत्रंज के खिलाड़ी प्रग्यान नंदा हारते हुए भी सबसे कम उमर के वो बिजेता बने। वो सफल हैं, वो हारते हुए भी नंबर एक हैं। दुनिया की नजरें उन पर हैं। हजारों पेटेंट अपने नाम करने वाला थामस एडिसन अलवा को उनकी स्कूल की टीचर ने निकाल दिया था। और एक पत्र में एडिसन की मा को लिखा था, तुम्हारा बेटा किसी काम का नहीं। मा के आँखों में आशू थे, एडिसन ने पूछा मा इसमें क्या लिखा है, तुम्हारी टीचर ने लिखा है कि तु दुनिया का सबसे बड़ा जीनियस है। और इसी दिन दुनिया को रोशनी देने वाला टामस एडिसन की सफलता की इमारत तामीर हो गई थी। मा ने ठान लिया था कि मैं अपने बेटे को दुनिया का सबसे बड़ा जीनियस बनाऊंगे। अबराहम लिंकन ने कभी हार नहीं मानी। एक दिन वो अमेरिका के प्रेसिडेंट बने। दुनिया में प्रजातंत्र को ससक करने के लिए वो आज भी सम्मान के साथ जाने जाते हैं। यही नहीं बिटिश नैवी का एड्मिरल नेलसन जिसने हारा हुआ युद्ध जीत में बदल दिया हो। आज भी दुनिया के बहद्दूर नायकों में गिने जाते हैं एड्मिरल नेलसन। लड़ाई जब सेकेंट्स की हो तो क्या सफलता और क्या बिफलता। एक कोशिस तो करो यारो और उस जजबे को एक सलाम तो करो कभी मत भूलो कि जो हारा था आखिर वो भी एक नायक था। किसी ने कहा है मंजिल मुझे मिले या ना मिले मुझे इसका गम नहीं जिंदगी की जुस्तजू में मेरा मकां तो है कभी निराश नहों आगे बढ़ें। इन शब्दों के साथ मैं अपनी बात को बेराम देता हूं। सुबरात्री शब्बा खैर। लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मैं आपको धन्यवाद देता हूं।